नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। दुनिया का कोई ऐसा देश नहीं जो नापकीय युद्ध, न्यूक्लियर एक्सीडेंट से डरता नहीं हो, क्योंकि एक बटन गलती से दबा, एक एक्सीडेंट हुआ और दुनिया खात्मे के मुकाम पर पहुंच जाएगी। लेकिन फिर भी हमें दिखाई देता है कि जो शक्तिशाली देश हैं, जो साम्राज्यवादी शक्तियां हैं, वह लगातार युद्ध, न्यूक्लियर वॉर, न्यूक्लियर एक्सीडेंट की आशंका को जिंदा रखती हैं। इस खौफ के साय के तहत देश और दुनिया चल रही है। देखिए यूक्रेन युद्ध, जिस तरह से यूक्रेन युद्ध में रूस के कब्जे में जो जापोरिजिया न्यूक्लियर प्लांट है उस पर गोलीबारी जारी है, उसे लेकर चिंता बरकरार है। इस पूरे मुद्दे पर हम अपने पिछले एपिसोड में बहुत विस्तृत चर्चा कर चुके हैं। इसमें एक डेवलपमेंट जो बहुत अहम है और शायद इसी हफ्ते वो एग्जीक्यूट हो जाए, वह यह है कि इस प्लांट में international atomic energy agency IAEA, जो दुनिया भर में जितने न्यूक्लियर प्लांट्स हैं उनको देखने, उनके बारे में निर्णायक फैसला करने वाली एजेंसी है, उसके इंस्पेक्टर इस परमाणु संयंत्र का मुआयना करने पहुंचने वाले हैं। उन्होंने फैसला कर लिया है और इस कदम का यूक्रेन और रूस दोनों ने स्वागत किया है। इस खबर पर हम अपनी निगाह बनाए रखेंगे। आज अपने इस कार्यक्रम में हम जिन दो अहम घटनाओं की चर्चा कर रहे हैं, वह दुनिया की कूटनीति में बहुत निर्णायक भूमिका अदा करने वाली हैं। सबसे पहली खबर, Taiwan के समुद्री क्षेत्र में दो अमेरिकी युद्धपोत गए हैं और एक बार फिर इनके वहां पहुंचने से चीन और अमेरिका के बीच तनाव, जो पहले से अमेरिका की जो हाउस स्पीकर नैन्सी पेलोसी गई थी, उन्होंने जो औचक यात्रा की थी Taiwan की, उसके बाद जिस तरह से चीन नाराज था, उसे देखकर ऐसा लग रहा है कि ये जो दो युद्धपोत गए हैं, इससे दोबारा दोनों समीकरण, दोनों के बीच के जो समीकरण हैं चीन और अमेरिका के बीच, वह फिर से गड़बड़ा सकते हैं। और दूसरी बड़ी खबर वह आई है अफ्रीका से। अफ्रीका का अहम देश लीबिया, जिस तरह से वह दोबारा गृह युद्ध में फंसा हुआ दिखाई दे रहा है, वहां जो वॉर लॉर्ड्स हैं, वह एक खेमे से दूसरे खेमे में जा रहे हैं, कब्जे की तैयारी है, बड़े पैमाने पर जान माल का नुकसान हो रहा है। इस पर हम चर्चा करेंगे कि आखिर इस देश में चल क्या रहा है और कौन चला रहा है। इन दोनों अहम अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर हम चर्चा करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ के साथ। प्रबीर, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि Taiwan की खाड़ी में जो दो अमरीकी युद्धपोत पहुंचे हैं, उससे जो तनाव दोबारा पनपा है, क्योंकि हम हमने देखा है कि जब अमरीकी नेता नैन्सी पेलोसी वहां पहुंची थी तब भी बहुत तनाव था, और यह फिर युद्धपोतों का पहुंचना, आखिर क्या अमेरिका चाह रहा है इस तरह से युद्धपोत को वहां भेजकर?
देखिए, पहली बात तो ये है कि अमेरिका बीच बीच में युद्धपोतों को Taiwan की खाड़ी में भेजता रहता है। तो ये तो पुरानी परंपरा अमेरिकी अमेरिका की है। साउथ China सी में भी इनकी जहाज़ें जाती रहती है। तो एक तनाव का वातावरण पैदा करना ये तो इसमें होता ही है। दूसरी बात जो Taiwan की खाड़ी में ख़ास तौर से होता है, ये कहना कि Taiwan पे अगर कोई आक्रमण होता है, ये चीन अगर करता है, तो उस पर हम उसका मुकाबला करने के काबिल हैं, क्योंकि देखिए हमारा युद्धपोत आसपास इर्द गिर्द है। तो ये एक कहना है। हालांकि सबको मालूम है कि अगर सचमुच युद्ध होता है, अमेरिकी खुद की जो अंदरूनी रिपोर्टें हैं वो साफ कहती है कि उसमें हम इसको कर नहीं पाएंगे, चीन को इस वक्त हम रोक नहीं पाएंगे, वो काबिलियत हमारी नौसेनाओं के पास नहीं है, जो शायद 20 साल 25 साल पहले हम कर पाते थे, अब नहीं कर पाएंगे। ये उनका कहना है, खुद की रिपोर्ट। बहुत सारे रिपोर्ट्स इस तरह के आते रहते हैं। पर Taiwan को एक हौसला बढ़ाना कि चीन आप पर आक्रमण करेंगे तो हम आपके साथ होंगे, ये एक एक तरफ एक ये घोषणा है। दूसरी तरफ जो बात है कि चीन को थोड़ा सा बीच बीच में झकझोर देना, थोड़ा सा तनाव पैदा करना, ये तो बहुत दिन से अमेरिका का प्रयास, चाहे साउथ China ही सी हो और या तो Taiwan की खाड़ी हो, इन दोनों को लेके रहा है। सवाल यह है कि क्या तनाव सचमुच इससे बढ़ा है? इस बार अगर आप देखें, अमेरिका भी बड़ा सोच समझ के Taiwan में जो खाड़ी में युद्धपोत काफ़ी बाद भेजा, जबकि चीन का जो गुस्सा था पेलोसी के जाने का, वो काफ़ी नीचे आ गया था। उनको करने दिया, उनकी जो कार्यक्रम था जिसमें उन्होंने चारों तरफ से नौसेनाओं को भेज के चीन में भेजा, उन्होंने कुछ वॉर गेम्स किया, हाँ, पावर शो किया।
भेजा था, चीन ने भेजा था, शो किया, शो भी किया अपना पावर शो जो किया,
और वो पावर शो इसीलिए भी किया कि Taiwan को भी एक चेतावनी देना था कि देखिए, वन China पॉलिसी जो अमेरिका भी मानता है, दुनिया के ज़्यादातर देश मानते हैं, और जो China की पॉलिसी रही है, एक देश है।
यानी चीन और Taiwan एक देश,
और Taiwan भी बहुत दिनों से इसको मानता था। अब जो है एक ढुलमुल स्थिति है, क्या वो अपना आज़ादी घोषणा करे ना करे, इसकी बातचीत चाहे Taiwan में चल रही है और उसको कितना प्रोत्साहन अमेरिका देगा ये सवाल है। लोगों को कहना है ऑफिशियली तो ये नहीं मानते कि टू China पॉलिसी होना चाहिए, मानते अभी भी कि वन China पॉलिसी है और इसकी बहुत पुरानी इतिहास है, आज उस पर नहीं जाऊंगा क्योंकि एक वक्त पे अमेरिका कहता था Taiwan ही China है, ठीक है, चीन, चीन की राष्ट्र जो से लेफ्ट कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बनाई हुई सरकार थे, हाँ, तब उसको नहीं मानते थे, कहते Taiwan में जो चियांग काई शेक की सरकार है वही असली सरकार चीन की है।
हम्म। 1950 में जब चीनी क्रांति हुई थी।
अब उल्टा उल्टी बात आ रही है।
जी।
पर सवाल है कि ये तनाव जो है इसको अमेरिका बरकरार रखना चाहता है और धीरे धीरे लगता है कि इंक्रीमेंटली जिसे कहते हैं, इंक्रीमेंटली वो दो टू China पॉलिसी मतलब Taiwan की आज़ादी की एक डी फैक्टो घोषणा की ओर बढ़ रहे हैं। डी फैक्टो, लीगली नहीं, ओपनली नहीं सहाय करेंगे, पीछे से कहेंगे चुक्ति कर लेते हैं मिलिट्री एड की, हमारे लोग जाएंगे वहाँ पर।
पीछे से।
जो इस तरह के जो उनकी राजनीति रही है या कूटनीति रही है, इसके खिलाफ चीन क्या करेगा ये सवाल है। और ये युद्ध पोत जो भेजने की कार्रवाई है वो इस उनकी वो फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के नाम पे करते हैं, जिसके ऊपर बहुत सारे सवाल हैं।
जी, जैसे फ्रीडम ऑफ नेविगेशन आपने कहा, तो सवाल है कि अमेरिका का ये कहना है कि भाई हमारे पास फ्रीडम ऑफ नेविगेशन है, अंतर्राष्ट्रीय कानून कुछ और कहते हैं, अमेरिका यह भी बताने को तैयार नहीं है कि वह युद्धपोत में क्या ले जा रहे हैं। तो ये एक बहुत अजीब स्थिति है कि अमेरिका जो कुछ चाह रहा है उसी हिसाब से चल रहा है।
देखिए, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन की जो अमेरिका कहता है, जो दावा करता है, वो एक अनोखी बात है और कोई मुल्क दुनिया में नहीं है, कोई राष्ट्र नहीं है दुनिया में जो ये कहता है कि हमारी फ्रीडम ऑफ नेविगेशन हम निर्धारित करेंगे क्या है नहीं है, उसकी रेखाएं क्या होगी, लाइंस क्या होगी जो हम नहीं मानेंगे दूसरे सरकारों की, और हम बोलेंगे कि कहाँ हम जा सकते नहीं जा सकते। अंतर्राष्ट्रीय वाटर्स जो है वो हम बताएंगे। तो इसमें दो चीज़ है, तो आपने दोनों की जिक्र किया। एक तो है अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर जो है समुंदर में क्या है, लाइन क्या है, जिसको हम कहेंगे कि ये हमारा बॉर्डर है समुंदर में। तो इसमें अंक्लॉस की जो बातें रहती है, जो उसको अमेरिका कोट करता रहा है, यूनाइटेड नेशंस की ट्रीटी है लॉ ऑफ सीज को लेके, उसमें अमेरिका की इंटरप्रिटेशन अलग है, न कि अमेरिका अनक्लॉस को दस्तखत किया है, अभी तक उसे स्वीकृति नहीं दिया उसने उन्होंने, तो अनक्लॉस को वो ऑफिशियली बाहर है, अभी तक उन्होंने अनक्लॉस का हिस्सा नहीं बने।
अमेरिका जी। साइन नहीं किया है उसने,
एक तो ये बात है। हालांकि अनक्लॉस की दुहाई जो है वो लगातार देते रहते हैं। फ्रीडम ऑफ नेविगेशन पे उनकी हर मुल्क की, दुनिया के एक लंबी लिस्ट है किन देशों की वो बॉर्डर, सी बॉर्डर्स, समुंदर की बॉर्डर्स नहीं मानते हैं। हिंदुस्तान है, लक्षद्वीप में उन्होंने फ्रीडम ऑफ नेविगेशन की थी पिछले साल, और उनकी जो खुद एलाइज है, फ्रांस है, कनाडा है, इन सब एलाइज की भी वो फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के दुहाई दे के उनका भी वो उल्लंघन करते, उनकी बॉर्डर्स की।
मतलब उनके समुद्री इलाकों में, बॉर्डर्स में वो घुसते रहे, अपने युद्ध भेजते रहे,
जो बॉर्डर्स फ्रांस कहता है, जो बॉर्डर कनाडा कहता है इत्यादि, जो नहीं मानते हैं।
तो वो मानते नहीं है, वो
इनकी खुद की एलाइज जो है, फिलीपींस मान मान लीजिए, उनकी जो आ, उनकी जो बॉर्डर, समुद्री बॉर्डर वो कहते हैं, वो नहीं मानते, तो उनकी पूरी लिस्ट है।
समुद्री बॉर्डर है
तो फ्रीडम ऑफ नेविगेशन एक अनोखी चीज़ है अमेरिका के पास, जिसमें किसी भी देश के पास वो जाके अपना युद्ध जहाज भेजेंगे और कहेंगे फ्रीडम ऑफ नेविगेशन से।
जी।
तो फ्रीडम ऑफ नेविगेशन की दूसरी पहलू आपने जिसका जिक्र किया है, ये ये है कि फ्रीडम ऑफ नेविगेशन आपका सिविल जहाज़ों के लिए है, मिलिट्री जहाज़ों के लिए है क्या? तो ये जो चीज़ है जिसे कहते हैं ग्रे एरिया अनक्लॉस में है। और दूसरी बात इसीलिए है कि ये जिम्मेदारी है किसी भी जहाज़ की, जब जाता है इस तरह से किसी देश की टेरिटोरियल वाटर्स भले ही ना हो, बट इकोनॉमिक जोन से जो घुस जाता है, कि आपका जहाज़ क्या क्या कैरी करता है और क्या क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है।
ये जानकारी उस टेरिटोरियल कंट्री को, ये देश को होना चाहिए जिसके समुद्री बॉर्डर आप छू रहे हैं या पास में हैं,
आप देना, देश को देना चाहिए। और कुछ और कुछ चीज़ आप नहीं कर सकते। मतलब आप जैसे कहेंगे कि आप उसका क्या आपका एयर अटैक तो नहीं करेंगे, पर क्या आप वायरलेस का आप नाकाम करने की कोशिश कर सकते हैं? वो तो डायरेक्टली फिजिकल अटैक नहीं है, पर आप कम कर सकते हैं क्या? उनको रेडार को आप ब्लैंकेट कर सकते हैं क्या? क्या आप वहाँ पर जो सी बेड की जो है उसकी तस्वीर ले सकते हैं, उसकी सैंपल्स ले सकते हैं क्या? तो बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं। और सबसे अहम चीज़ जो जिसके लिए बहुत देशों की इसमें ना, नाराज़गी है कि आप जो चीज़ें कैरी करते हैं वो अगर ख़तरनाक है तो उसके इत्तला पार तट तट, तट जो देश है
देश हैं जो जिनकी सीमाओं के नज़दीक से आप गुजर रहे हैं,
इसके तट के बगल से आप गुजर रहे हैं तो उनको खबर देना है। और ये न्यूक्लियर बॉम्ब क्या आपके पास है या नहीं है, क्या आपके जहाज़ में आप न्यूक्लियर बॉम्ब्स कैरी करते हैं नहीं, इसकी इत्तला तब देने की ज़रूरत है जो अमेरिका कभी नहीं देगा। तो उनकी तो घोषित पॉलिसी है कि हम नहीं बताएंगे कभी भी हमारा जहाज़ में न्यूक्लियर बॉम्ब्स हैं, मिसाइल्स हैं या नहीं है। तो इसीलिए भी वो जो फॉनऑप्स करते हैं वो ये खबर नहीं देते दूसरे देशों को, जो पोर्ट में भी पहुंचते तभी भी नहीं बताते। जापान में जैसे बहुत बड़ी इसके लिए के बहस हो चुकी है। तो ये चीज़ भी एक दूसरा वजह है जिसके लिए दू, दूसरे देश जो है इस इस इन फॉनऑप्स के ख़िलाफ़ रहे हैं। और इनकी मैंने जो कहा साउथ China में, साउथ China सी में regular freedom of navigation, FONOP तो अमेरिका का कहना है, ठीक है ना, उनकी बनाई हुई शब्द है।
जी जी।
फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के नाम पे ये करते हैं और Taiwan स्टेट्स पे करते हैं। और जैसे वो कहते हैं ना रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर, इसकी तो कोई संज्ञा कभी किसी ने दिया नहीं, सिर्फ है कि जो हम कहते हैं वही रूल बेस्ड
डेफिनेशन है नहीं, कोई परिभाषा है नहीं इसकी। वही अंतर्राष्ट्रीय दादागिरी जो अमेरिका की है वही आ, चलेगी।
वही चलेगी। इस तरह फॉनऑप्स की उनकी बनाई गई शब्द है, अंक्लॉस में इसका कोई जिक्र नहीं है, ना कि अंतर्राष्ट्रीय इसका कोई लीगैलिटी है और ना कि दूसरे मुल्क इस फॉनऑप से कभी भी सहमत हुए हैं। हालांकि जो उनके मित्र देश है ज़ोर शोर से नहीं कहते, पर उनकी अगर आप लिस्ट देखें तो अमेरिका का आप देखेंगे, देख, देखेंगे उसमें लिस्ट में देखेंगे कौन कौन देश है जो नेटो में भी हैं पर उसके खिलाफ भी अमेरिका फॉन ऑप्स करता रहता है।
लंबी फहरिस्त है जो दिखाई दे रही है। जी जी करता रहा है। अब हम चलेंगे अफ्रीका की तरफ, अफ्रीका के लीबिया देश की तरफ। वहां पर दोबारा गृह युद्ध छिड़ा हुआ है। जो दो समूह हैं वह टकरा रहे हैं, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वॉर लॉर्ड्स जो हैं, युद्ध के जो माई बाप हैं, दो तीन खेमे बने हुए हैं, उनके बीच टकराहट है। कुछ यहाँ से टूट के यहाँ आए हैं, बड़े पैमाने पर हिंसा है और जान माल का नुकसान हो रहा है। आखिर लीबिया में यह स्थिति क्यों बनी हुई है और क्या चल रहा है इस समय?
देखिए, पहले बात करते क्या चल रहा है इस वक्त पे। त्रिपोली शहर में इसमें टेंशन रहा है और दो ग्रुपों की टकराव है। दो ग्रुप पहले एक थे, जो सरकार वहाँ रही है अब्दुल हमीद देबीबा की सरकार है, जो कि यूनाइटेड नेशंस की एक वक्त पे बातचीत हुई थी कि यही सरकार होनी चाहिए, सबकी मिल के बनाई बनाई जानी चाहिए।
मान्यता दी थी उन्होंने।
उन्होंने मान्यता दी थी, गवर्नमेंट ऑफ नेशनल यूनिटी उसको कहते हैं। अभी भी यूनाइटेड नेशंस की बहुत ज़्यादा समर्थन तो नहीं है, बस परोक्ष समर्थन कहिए और प्रत्यक्ष समर्थन कहिए इन्हीं के पास है, पर उनका एरिया जो उनके कंट्रोल में है बहुत कम है। वो जिसको कहते हैं कि नॉर्दर्न सी कोस्ट में ए, वे, ए, वेस्टर्न साइड में, शायद आप मैप में देख सकते हैं, हाँ, जिसको पुराना ट्रिपोलिटोनिया के नाम से कहा जाता है, उस इलाके में है, उस पर त्रिपोली लीबिया की जो कैपिटल रहा है वो उनके कब्जे में है।
जी जी नक्शे में दिखाई दे रहा है। जी।
और ज़्यादातर हिस्सा, हालांकि बहुत बड़ा हिस्सा लीबिया का डेजर्ट है, एकदम मरुभूमि है, रेगिस्तान है, बहुत बहुत कम बसती है।
रेगिस्तान है वहाँ पे, जहाँ पे बहुत कम बस, बसावट बहुत कम है।
और उसका दूसरा जो पॉपुलेशन सेंटर्स है बेंगाजी टोब्रुक में है, तो वहाँ पर जो है खलीफा हफ्तार का वो सरकार बनी हुई है, वो भी उसको रिप्रेजेंट करते हैं जो कि एक उनके वहाँ पहले जो असेंबली थी, पार्लियामेंट थी उनकी, वो अभी भी 2014 में चुनी गई है, वो भी अभी भी वहाँ पर उनकी बस ये है बैठक होती है। तो दो अलग अलग खेमे का ये दावा है कि हम एक लीगल रिप्रेजेंटेटिव है लीबिया के। हकीकत है कि हफ्तार का इलाका जो उनके कंट्रोल में है वो काफ़ी बड़ा है और त्रिपोली के सरकार के पास जो इलाका है वो छोटा है।
और अभी की भी जो हिंसा है उसमें दिखाई दे रहा है कि त्रिपोली वाला जो हिस्सा है उसी पर कब्जे की लड़ाई थी ये,
उसी पे कब्जे की सिर्फ लड़ाई नहीं, उसमें एक हिस्सा टूट के ये दबीबा के सरकार के जगह पर बशग्गा फती बशे बशग्गा का नाम से एक वहाँ पर लोअर लॉर्ड है, वो स्विच किया है हफ्तार की तरफ।
हफ्तार की तरफ गए हैं।
तो उसीलिए वहाँ फिर लड़ाई छेड़ी गई थी, शहर के अंदर लड़ाई हुई त्रिपोली के अंदर। लगता नहीं बशग्गा वहाँ पर जगह अभी तक बना पाए हैं, वो अभी मिश्रता शहर के तौर पे वहाँ चले गए हैं, पर हफ्तार की समर्थन उनके प्रति है, तो इन्होंने साइड स्विच किया, पर अभी तक त्रिपोली कब्जा करने में सफल नहीं हुए। हफ्ता दो साल पहले कोशिश किया था त्रिपोली को कब्जा करने, वो भी सफल नहीं हुआ था। जो थोड़ी सी अनोखी बात है लीबिया में कि जो आपका नॉर्मल पॉलिटिकल डिवीजन हम समझते दुनिया में है, वो यहाँ पर है नहीं। यहाँ पर आप देखेंगे फ्रांस एक तरफ तो इटली दूसरे तरफ, वो आप टे, टेबल को अगर देखें, कतर एक तरफ, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स दूसरे तरफ, इजिप्ट दूसरे तरफ।
हाँ, ये ज़रूर, हाँ, जो टेबल जो है ये बहुत ही दिलचस्प है ये अपने आप में। जी। हम्म।
तो ये जो, जो कहेंगे चाहे वेस्ट एशियन देश हो, ये तो आप नेटो देश हो, ये तो टर्की रशिया जैसे, हालांकि टर्की नेटो में है, पर रूस और टर्की अलग अलग खेमे को सपोर्ट करता है यहाँ पे। तो ये लगता है एक लोकल डिविजन्स में दूसरे देश एक जो एक ग्रुप को समर्थन करता है, दूसरे देश को समर्थन करता है।
जैसे अलग-अलग सामंत हो गए हैं और उनके पीछे अलग-अलग देश खड़े हुए हैं।
पर वो नॉर्मल पॉलिटिकल डिवीजन जो जैसे यूक्रेन में हम देखते हैं या और खेमों में हम देखते हैं, यहाँ नहीं देख पा रहे हैं।
जी।
तो ये एक थोड़ी सी लीबिया की मानचित्र को अजो अजीब गरीब करता है कि ये एक अलग अलग वॉर लॉर्ड्स के साथ अलग अलग टाई अप दूसरे देशों के है।
देशों का है, सीधे सीधे।
तो इसमें क्यों है ये समझने की ज़रूरत है।
क्योंकि प्रबीर, एक चीज इससे पहले आ, मुझे लगता है कि हम दर्शकों को ये भी बताएं कि 11 साल पहले लीबिया कहाँ था और जिस तरह से वहाँ के जो नेता गद्दाफी को हराया गया, हटाया गया, उनके खिलाफ पूरा युद्ध अभियान चला। उसके बाद से लेकर अभी तक का जो सफ़र है लीबिया का, वो एक फेल्ड नेशन के तौर पर दुनिया के सामने है। तो अक्सर जब हम लीबिया की बात करते हैं तो ये भूल जाते हैं कि 11 साल का जो पूरा का पूरा दौर रहा है वो किस तरह से इस देश को बर्बादी की ओर ले गया है।
और हमने पिछले बार शायद जिक्र भी इसका किया था कि लीबिया का पतन के बाद गद्दाफी ने पतन के पहले ही कहा था, वो अमरी ब्रिटेन और नेटो पावर्स को कहा था, अगर हमको गिराएंगे तो पूरा नॉर्थ अफ्रीका को अब डिस्टेबलाइज करेंगे, मेडिटेरेनियन को डिस्टेबलाइज करेंगे और दर, दरवाज़ा खोल देंगे इस्लामिक फोर्सेस जो कि बहुत ही ख़तरनाक है उसको यहाँ पर आने के लिए। तो ये बिल्कुल सही निकला, चाहे वो माली में हो, चाहे वो दूसरे देशों सीरिया में हो, जो गद्दाफी के भविष्यवाणी बिल्कुल सही निकला। और ये लड़ाई अभी भी लीबिया के अंदर भी है। पर दूसरे देशों की नज़र वहाँ पर जो अलग अलग खेमों के अलग अलग हस्तक्षेप है, दो वजह है। एक तो तेल को लेकर इटली और फ्रांस इस नेटो की इंटरवेंशन से चाहता था कि लीबिया का ऑयल वो कंट्रोल करेंगे। इटली पुराना कॉलोनियल पावर रहा है यहाँ पर, उसने सोचा कि गद्दाफी को हटा के हम कब्जा कर लेंगे, जानते ही ये हुआ नहीं, ये ये कर नहीं कर पाए। दूसरी बात जो दूसरे देशों के है, टर्की का ख़ास तौर से ये है कि वहाँ पर सामुद्रिक जो रिगी ऑयल रिग्स हैं, जो वहाँ पर गैस की ड्रिलिंग है, उसमें इसराइल ग्रीस मिलके यूरोपियन पावर्स के साथ मिलके वहाँ की मेडिटेरेनियन की खनिज संपद संपदा जो कि ज़्यादातर गैस और तेल है उसको कब्जा करने की कोशिश कर रहे थे। टर्की इसीलिए देबीबी देबीबे सरकार के साथ गया ताकि उसका भी एक हक बने, क्योंकि लीबिया एक ओशन उसका कोस्ट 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 के कोस्टल पावर है, तो उनका भी एक हक बनता है, 200 किलोमीटर तक उनकी एक इकोनॉमिक राइट्स बनता है।
मुँह के साथ गया समुद्र के बिल्कुल जो नक्शे में दिखाई दे रहा है कि कोस्ट के पास
टर्की और लीबिया की सरकार अगर इकट्ठा होते हैं तो टर्की भी दावा कर सकता है कि इस पे हमें हिस्सा हिस्सा दीजिए, नहीं तो हम आपकी पाइपलाइन को जाने नहीं देंगे। तो ये भी उसमें एक लोकल पॉलिटिक्स भी खनिज संपदा को लेके है। और इस इलाके में सबसे बड़ा खनिज संपदा है तो तेल और गैस, यही लड़ाई है।
तेल और गैस।
और यही इसी का लालच पे नेटो पावर से यहाँ आए थे और गद्दाफी को हटा के न तो उसका खनिज संपदा ये हटा हटा पाए और पूरे इस इलाके को डिस्टेबलाइज किया जो आप जिक्र कर रहे थे, और ख़ास तौर से नॉर्थ अफ्रीका, माली वगैरह देशों को भी पूरी तरह से डिस्टेबलाइज किया।
जी जी।
इसका फल हमारे सामने है।
तो अंत में मुझे लगता है कि एक बात बहुत साफ है कि अफगानिस्तान हो, इराक हो, लीबिया या इस तरह से जो देशों की लिस्ट लंबी है जिसको साम्राज्यवादी ताकतों ने अपने लालच की वजह से निशाने पे बनाया, वहां पे उन्होंने युद्ध तो शुरू कर दिया लेकिन वह शांति नहीं ला पाए। और शायद ये बहुत बड़ा सबक है आज की तारीख में, जब हम देखते हैं लीबिया को इस हाल में, अफगानिस्तान को उधर देख रहे हैं, इराक इधर हमारे सामने है, कि ये जो लालच है आ, कुछ बड़े देशों का, शक्तिशाली देशों का, वह किस तरह से पूरे ज्योग्राफी को खराब कर रहा है, विध्वंस कर रहा है।
देखिए, अभी भी साम्राज्यवाद की शक्ति है ध्वंस करने की एक राष्ट्र को, पर राष्ट्र पर कब्जा करके अपना कॉलोनियल रेजीम को पुनर्स्थापना करने की ताकत नहीं है। अमेरिका का भी नहीं है, हमने देख लिया, चाहे इराक हो चाहे अफगानिस्तान हो, और नेटो को देख लिया हमने लीबिया में।
जी शुक्रिया। दोस्तों, मामला Taiwan का हो, मामला यूक्रेन युद्ध का हो या फिर लीबिया के इन बर्बाद हाल का, एक बात जो बहुत साफ है कि जो शक्तियां युद्ध फैलाती हैं वह शांति कायम नहीं कर पा रही हैं, कायम करने में नाकाम हैं। जो सरकारें गिराती हैं वह वहां पर सरकारें खड़ा करने में नाकाम हैं, चाहे वो मामला अफगानिस्तान का हो, इराक का हो या लीबिया का हो। यानी एक बात बहुत साफ, युद्धखोर जनता सिर्फ युद्ध चाहती है, अमन नहीं। और इसके लिए जरूरी है कि इन अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर हम निगाह बनाए रखें, पड़ताल करें, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए। पड़ताल दुनिया भर की, न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।